इस गंबले में अभी जड़ें बहुत ज़्यादा कंडेंस हो गई है नीचे से इसलिए इसको अभी हम दूसरे गंबले में सिफ्ट करेंगे उसके लिए सबसे पहले हमने यह गंबला तोड़ दिया और इसकी जड़ों को अभी ऐसे हम अटाएंगे करो इसको अटाओ नीचे से दीरे दीरे मार मार के अटा दीजिए उसको खाली करो आप दूसरे गंबले को इससे क्या होगा कि इसको दुबारा से बहुत अच्छी ग्रोथ मिलेगी और इसकी जो लीव्स हैं उगदम बहुत ही कलर्ड हो जाएंगी यह जो एक्स्ट्रा जड़े हैं इनको निकाल दो बाहर से अटा दीजिए आथ से अटा दीजिए इनको तोड़ दो इनको बाहर से बिल्कुल ऐसे बिल्कुल अठा दीजिए इनको इसको खाली कर लो आप इसकी सारी जड़ने लगवग बहर आचुकी है और इसको अभी हम नए गंबले में सिफ्ट करेंगे खटाओ खटाओ जड़े खटाओ और निकालो अब आप सूच रहे होंगे कि जड़े तोड़ने से क्या पेड़ सूख जाएगा बिलकुल नहीं ऐसा होगा यह बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा अभी इसको सिफ्ट कीजिए अभी पुमिट्टी निकाल लेगा अभी इसको सर एक नया जीवन मिल जाएगा अभी दुबारा से बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा किवल जड़ी जड़ों में इसका बोजन पूरा स्टोर हो गया अब यह उपर की तरफ ग्रोथ करेगा नहीं हाँ जी ला उठाव मिठलाल दिया भी इसको और रखिया इस गंबले में यह आप देखिए इसको और निकाल लो थोड़ी सी मिट्टी इसकी निकालो कि अब करने तोड़े इसको निकालो बिल्कुल निकालो बिल्कुल इसको नीचे से ट्राइट मिट्टी को एक बार लूज करके इसमें अमें सिफ्ट करना आई और नीचे तक लीजिए एक बार वाँदा कर दो मिट्टी को निकालो पूरी तरह से मिट्टी दोबारा से बरेंगे उसमें इसको खोल लो हाँ हटा लीजिए पूरा निकाली है मिट्टी को खो दियो उसको अच्छे है अजय को अजय कोड़ा को अजय को दो अजय को दो इसको कर दो आए इसे निकाली है इसे निकाली है अब यह में टी लूज हो गई है विल्कल ना हम से जाती है इसको बॉटम नहीं टूड़ जा दिया हम रखो बस अब उसको सिफ्ट कर दीजिए इसमें अब यह जैसे इसमें डाल दिया और अब उपर से मिट्टी भर दीजिए दबानी नहीं है मिट्टी बिल्कल उपर से चोड़ दीजिए अजनी से यह खाद मिला हुई मैट्टी थी पहले ही उसको हम चोड़ रहे है और उसमें कोई देखकर नहीं होगी है बस अब इसमें तोड़ा सा पाणी लाके डाल दो कर दो